Hello everyone, welcome to Swevenlearners. My name is Gufranaa Azmat और ये जो चैप्टर है हमारा, ये Indian architecture, sculpture and pottery का चैप्टर है। जो Indian art and culture Nitin Singhania के बुक है, उसमें ये चैप्टर आपका चैप्टर नंबर वन में आता है। ओके, तो मैंने इंडियन पेंटिंग्स का ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ मैं। आ, उसके बाद फिर इंडियन म्यूज़िक हम लोग ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज हम लोग देखेंगे इंडियन आर्किटेक्चर को कंप्लीट करेंगे, स्कल्पचर एंड pottery को कन्वर्ट, ये सारा पार्ट्स हम आज कवर करने की कोशिश करेंगे। तो हम सेम प्रोसेस को अपनाएँगे, पार्ट्स बाय पार्ट इस बुक को पूरा फिनिश करने का हमारा एम है। तो धीरे-धीरे करके हम चैप्टर बाय चैप्टर चीज़ों को फिनिश करेंगे। अगर आपके पास बुक है तो well and good, if the book is not there तो मैं ये पीडीएफ भी आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे शेयर करूंगी, वहाँ से आप इसको एक्सेस करके पढ़ सकते हो। उसके बाद फिर इस बुक में मैंने अंडरलाइन कर रखा है कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़, तो वो भी आपको रिवीजन करने में हेल्प करेगा, क्योंकि मैक्सिमम इंपॉर्टेंट चीज़ जो है उसको मैंने ऑलरेडी अंडरलाइन कर लिया है। तो चलो फिर आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। The word architecture ये, ये डिराइव हुआ है एक वर्ड से, जो लैटिन वर्ड है उसको टेक्टॉन बोलते हैं, which means builder. तो आर्किटेक्चर तो बिल्डिंग से ही रिलेटेड है, तो टेक्टॉन मतलब होता है बिल्डर। देखो जब क्या हुआ था, जब अर्ली मैन को वो लोग जब शेल्टर ढूँढने लगे ना, केव्स वगैरह में रहना स्टार्ट करने लगे, तो वहाँ से हमारा जो है साइंस ऑफ आर्किटेक्चर स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि वहाँ से ही उन लोगों ने मॉडिफिकेशन करना स्टार्ट कर दिया था। क्योंकि वो लोग अपने केव्स के अंदर भी केव को कैसा फॉर्म देना है, या फिर थोड़ा पेंटिंग वगैरह करके डेकोरेट करना है, या फिर इसका एंट्री एग्जिट में कुछ ची-, चीज़ें चेंज करना है। अर्ली मैन फिर क्या करे, जब आयरन डेवलप हो गया, हैमर जब उनके पास आ गया, तो वो उसको कुरेद कुरेद कर थोड़ा डिफरेंट और स्ट्रक्चर देने लगे। तो आर्किटेक्चर तभी से स्टार्ट हो गया था हमारा, ठीक है। लेकिन स्कल्पचर जो होता है ना, ये डिराइव्ड है from proto Indian European root. इसका नाम रूट केल, केल से होता है, जिसका मतलब होता है बेंड, ठीक है। स्कल्पचर आपका जनरली स्मॉल साइज का होता है, और ये स्कल्पचर आप इतना ध्यान दो कि ये रिलेटिवली स्मॉल साइज होता है then architecture. आर्किटेक्चर मतलब क्या, architecture is construction of a building kind of ना, तो वो आपका साइज उसकी काफ़ी बड़ी होती है। लेकिन स्कल्पचर क्या होता है, स्कल्पचर आपके बिल्डिंग के अंदर में भी हो सकता है, तो वो relatively smaller work of art होता है। तो ये चीज़ आप ध्यान देंगे। अब हम देखेंगे कि मटेरियल क्या यूज होता है।
अब जब आर्किटेक्चर आप बना रहे हो ना, सपोज अगर आप एक बिल्डिंग बना रहे हो तो बिल्डिंग बनाने के लिए क्या होता है, वुड यूज़ हो सकता है, ग्लास, मेटल, सैंड, उसको डेकोरेशन करने के लिए बहुत सारी चीज़ को यूज़ करके आप आर्किटेक्चर बना सकते हो। लेकिन स्कल्पचर में क्या होता है, आप एक सिंगल टाइप ऑफ मटेरियल से वो स्कल्पचर बनाओगे। तो सपोज अगर ये वाला आपका आर्किटेक्चर है ना, ये अगर आपका बिल्डिंग है सपोज, तो यहाँ पे अगर छोटा सा डिज़ाइनिंग, ये आपका स्कल्पचर हो सकता है, ये एक इंडिपेंडेंट, ये स्कल्पचर हो सकता है। तो ये आपका डिफरेंस होता है आर्किटेक्चर एंड स्कल्पचर में। सिंगल मटेरियल यूज होता है, वहाँ पे आपका वेरियस मटेरियल यूज हो सकता है, ठीक है। अब आर्किटेक्चर बनाने के लिए थोड़ा साइंस को स्टडी करना पड़ेगा, मैथमेटिक्स देखना पड़ेगा, क्योंकि एक्यूरेसी का बहुत ध्यान देना होगा आपको, कितना बड़ा होना चाहिए, कितना छोटा होना चाहिए। जैसे ताजमहल, रेड फोर्ट, ये सब जब बने होंगे तो एक्यूरेसी का बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया होगा। लेकिन आपका जब स्कल्पचर बनता है ना, तो ये that is depend upon your imagination, ठीक है। और इसमें बहुत ज़्यादा हेविली एक्यूरेट मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि देखो ये तो एक आपका सिंगल पीस है ना, या, या तो आप इसको किसी आर्किटेक्चर में अटैच कर दो या फिर you can use it individually. जैसे कि देखो जो हमें नटराज का इमेज मिलता है या फिर हमारे जो हड़प्पा से डांसिंग गर्ल का स्टैचू मिला है, जो, तो ये सारा चीज़ क्या है, ये इंडिपेंडेंट आर्ट है, तो ये हमारा स्कल्पचर होता है। तो ये पॉइंट ऑफ डिफरेंस पूरा एक्सप्लेन कर दिया है, समझ में आ गया होगा। हम साइज में देख लिए, बड़ा छोटा मटेरियल में देख लिए, प्रिंसिपल देख लिए कि किसमें engineering techniques and maths use होता है, किसमें नहीं होता, और एग्जाम्पल हमने कुछ देख लिया। अब हम देखेंगे Indian architecture. Okay, Indian architecture जो है, इंडियन आर्किटेक्चर हमारा जितना भी कल्चर, आर्किटेक्चर जो भी कुछ रहा है ना आज तक, सब एक बहुत ज़्यादा इवोल्यूशनरी टाइप में रहा है, मतलब वो विद टाइम इवॉल्व होता गया है, ठीक है। तो इंडियन आर्ट एंड आर्किटेक्चर भी एक स्टोरी है इवोल्यूशन का। आ, हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन जो था, वहाँ पे हम किस तरीके के रोड्स बनाते थे, कै, कैसा हमारा वहाँ पे बिल्डिंग्स होता था, ऊपर नीचे बहुत सारे डिफरेंसेस होता था। फिर ब्रिटिश आते आते हम कैसे गोथिक स्टाइल में कन्वर्ट हो गए, है ना, रोमन स्टाइल में कन्वर्ट हो गए। सबसे पहले हम देखेंगे हड़प्पन, एंशिएंट में हम हड़प्पन आर्ट देखेंगे, मौर्यन आर्ट, फिर पोस्ट मौर्यन आर्ट में क्या हुआ, गुप्ता आर्ट में क्या हुआ, साउथ इंडियन आर्ट में क्या हुआ, फिर हम मेडाइवल में दो हमारा हो जाएगा, दिल्ली सल्तनत के टाइम में हमारा क्या हुआ, मुगल आर्ट में किसने क्या चेंजेस किया। उसके बाद फिर हम मॉडर्न में आ जाएंगे, मॉडर्न में हमारा हम दो देखेंगे, Indo Gothic style and neo Roman style, ये तो हम ये सारा देखेंगे। ओके, ये वाला आप देखो, ये जो है इसको आप याद कर लोगे क्योंकि ये आंसर में, आंसर फ्रेम करने में आपको इजी होगा, है ना। आंसर आपको फ्रेम करने में ये इजी हो जाएगा, क्योंकि एंशिएंट आर्ट में हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे? हड़प्पा से स्टार्ट करेंगे। मौर्य, सबसे पहले हम हड़प्पा आएगा, मौर्य, फिर हम पोस्ट मौर्य देखेंगे, फिर मौर्यन के बाद गुप्ता आता है, गुप्ता के बाद हम साउथ इंडियन देखेंगे। Not like अब ये मत सोचने लग रहा हर्षवर्धन एंड ऑल कहाँ है, ठीक है। और मेडाइवल में तो हमारा दिल्ली सल्तनत एंड मुगल आता है। दिल्ली सल्तनत में कौन कौन? S K T S L, है ना, स्लेव, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। और हमारा मुगल आर्ट में कौन आएगा? Bhajsa, B H A J S A. तो बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां एंड औरंगजेब, ठीक है। मॉडर्न इंडिया में हमारा एक Indo Gothic and neo Roman, तो ये सारा हम वन बाय वन देखेंगे। तो सबसे पहले हम हड़प्पा आर्ट एंड कल्चर के बारे में देखते हैं। देखो हड़प्पा आर्ट एंड कल्चर जो है ना, ये एक बहुत ही फ्लरिशिंग सिविलाइजेशन डेवलप हुआ था। कहाँ? इंडस रिवर के बैंक में। ये कब हुआ था? On the second half of third millennium BC, ठीक है। और ये पूरा नॉर्थ वेस्टर्न और वेस्टर्न इंडिया के अक्रॉस आपका स्प्रेड रहा है। तो इसको हम लोग हड़प्पन सिविलाइजेशन और इंडस सिविलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। हाँ, तो क्या फ्लरिशिंग सिविलाइजेशन कहाँ? On the bank of river Indus, second half of third millennium BC, three BC आपका ना, और ये स्प्रेड है across the north western and western India. इसको हम लोग हड़प्पन सिविलाइजेशन और या फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको इसके साइड में आपको वेरियस फॉर्म ऑफ आर्ट मिलेगा, ठीक है, जैसे स्कल्पचर, सील्स, पॉटरी या फिर ऑर्नामेंट्स कैसा होता था, किस तरह का टेराकोटा फिगर्स होता था, ये सब कुछ हमें देखने के लिए यहाँ पे मिलेगा। Numerous kind of sculpture, seals, potteries, jewelleries, इनका क्या इमेजिनेशन रहा है, क्या आर्टिस्टिक कैपेबिलिटीज रहा है, कितने आर्टिस्टिक सेंसिबिलिटीज रहा है इनमें, तो ये सब कुछ हमें देखने को मिलेगा हड़प्पा के साइट में, ठीक है। इसमें क्या है, Harappa and Mohenjodaro the two major sites of civilizations are among the earliest, Harappa and Mohenjodaro and the finest, ठीक है। तो आप हमेशा साथ में ही सुनते हो ना इन दोनों का नाम, हड़प्पा एंड मोहनजोदारो, ठीक है। और ये एग्जाम्पल है जो हमारा हड़प्पन सिविलाइजेशन है, ये एग्जाम्पल है हमारा अर्बन सिविक प्लानिंग का, ठीक है, क्योंकि ये रूरल बेस्ड इनकी प्लानिंग नहीं थी, ये कैसे अर्बन उस टाइम का जो आपका अर्बन सेटलमेंट है ना, हम वो बोलेंगे आपको। तो देखो यहाँ पे मैं आपको ना A to Z Harappa and Mohenjodaro नहीं एक्सप्लेन करने जाऊंगी, because हमें क्या, हमारा मतलब क्या है यहाँ पे, हमारा मतलब यहाँ पे कि उस टाइम में आर्ट एंड कल्चर कैसा था। हम आर्ट एंड कल्चर पढ़ रहे हैं ना अभी, तो आर्ट एंड कल्चर के बारे में हम देखेंगे कि वहाँ पे अगर आर्किटेक्चर में हम देखेंगे रोड्स कैसा था, उन्होंने ड्रेनेज को कैसे कनेक्ट किया था, वो इंजीनियरिंग स्किल्स कैसी दिखाई थी, तो ये सारा चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। तो हम आर्ट पॉइंट ऑफ व्यू से ये यहाँ पे हिस्ट्री पढ़ रहे हैं। इट इज़ नॉट पॉसिबल कि अगर मैं दिल्ली सल्तनत का कोई आर्किटेक्चर बता रही हूँ और स्लेव डायनास्टी के बारे में पढ़ा रही हूँ तो आई विल डिस्कस कि स्लेव डायनास्टी में कौन कौन है पूरा, ठीक है। It's not at all possible. तो वो चीज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये आपको एंशिएंट हिस्ट्री खुद से कवर करनी पड़ेगी। हम मेनली आर्ट एंड आर्किटेक्चर को डील करेंगे ना। तो अब कुछ हम इंपॉर्टेंट साइट्स देखते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन का और उनकी आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स क्या रही है, will be looking on those thing. तो पहला जो साइट है ना, पहला साइट आपका है हड़प्पा। हड़प्पा, अब ना कुछ साइट्स आपके पाकिस्तान में है, कुछ साइट्स आपके इंडिया में है, तो हमें ना ये सारी चीज़ों को भी ध्यान देना है कि कुछ कौन सी साइट आपकी इंडिया में है और कौन सी साइट आपकी पाकिस्तान में। तो इसके लिए ना मैंने एक ऐसे छोटा सा अपने लिए एक ट्रिक बनाया है, ठीक है। साउथ इंडिया में ना ऐसे ऐसे करके बुलाते हैं, माचा माचा ओ माचा come here, like this we call. हाँ, तो इसको ना मैंने ऐसे कर दिया मचाज, ठीक है। और मेरा नाम, मेरा घर का नाम किरण है, तो मैं इसको, और इंडिया में माउंट के टू भी है, तो इसको मैं मचाज के टू लिखती हूँ, ठीक है, जैसे कि मैं माउंट के टू को बुला रही हूँ, ठीक है। तो मचाज के टू में आपको ध्यान देना कि क्योंकि के टू लिखा है ना तो एम टू होगा, ठीक है। तो इस ये जो इतने साइट्स है ना ये आपके पाकिस्तान के साइट्स है। तो ऐसे क्या होगा ना कि आपको सारे पाकिस्तान के साइट्स पता हो जाएंगे। जैसे एम से आप लिखोगे मेहरगढ़ एंड मोहनजोदारो, ठीक है। Shall I write it over here? यहाँ यहाँ पे मैं लिखती हूँ उसको। I should change the colour of the pen, black कर देती हूँ, और I should take some dark colour, dark blue. तो आप मेरे साथ साथ लिखो, फिर मैं इसको डिलीट करते जाऊँ, इरेज करते जाऊँगी, नॉट डिलीट, ठीक है। मेहरगढ़, मेहरगढ़ एम से हो गया, और मोहनजोदारो, ये दो हो गया हमारे एम से। ए से अला हिंदो, अला हिंदो, ये सारा आपको नाम रटना हो, होगा, ठीक है। सी से आपका होगा चाहुंदारो, चाहुंदारो, है ना, मचा हो गया आपका। फिर ए से होगा अमरी, ए एम आर आई, अमरी। और एस से आपका होगा सुक्ता गेंदौर, और ये सुक्ता गेंदौर ऑलरेडी यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है, किस चीज़ के लिए फेमस है, हॉर्स यहाँ पे था सुक्ता गेंदौर ना, राइनोसरस या हॉर्स रिमेन्स है यहाँ पे, ओके। तो मचाज हो गया आपका के टू, मचाज। अभी के से आपका लिखो कोट दीजी, कोट दीजी कंप्लीट हो गया आपका। एंड एक और के से आपका क्या था, not able to recall it right now, बताती हूँ मैं आपको थोड़ी देर में। तो आप इसको मचास के टू ऐसा करके कुछ भी एक ट्रिक बना करके ना सब अपना एक लोकेशन में लिख लो एंड उसको याद करने की कोशिश करो, ठीक है। तो ऐसे क्या होगा ना, इजी होगा आपके लिए डिफ्रेंशिएट करना कि कौन सा साइट पाकिस्तान में है, कौन सा साइट इंडिया में। कुछ भी अपना सा ट्रिक बनाओ, सारा पाकिस्तान वाला साइट को लिख करके एक साइड कुछ ट्रिक बना लो, ठीक है। अब देखो हम हड़प्पा के बारे में बात कर रहे हैं। हड़प्पा जो है ये आपका पाकिस्तान में, याद करो मचाज में एच था, हड़प्पा हमने डिस्कस किया रावी रिवर के बैंक में, क्योंकि रावी रिवर भी तो थोड़ा सा आपका बहती है ना पाकिस्तान में। ये जो इंडस की सारी ट्रिब्यूटरीज, ऐसा नहीं है ना कि इंडिया में रहती है, कुछ ट्रिब्यूटरीज आपकी पाकिस्तान में बहती है। And then here comes the role of geography in your preparation, क्योंकि मैपिंग्स एंड ऑल आपका क्लियर होना चाहिए। अब जब हड़प्पा हमारा रावी रिवर के बैंक में मिलता है, यहाँ पे two row of six granaries मिला है, ठीक है, छह ग्रैनरी का दो रो मिला है, one two three four five six, one two three four five six, तो दो रो मिला है आपका सिक्स ग्रैनरी का, है ना। यहाँ पे आपको एक लिंगम, स्टोन सिंबल ऑफ लिंगम मिला है, योनी मदर गॉडेस का स्कल्पचर मिला है। तो हड़प्पा में mother goddess, wheat and barley का मिला है यहाँ पे, वुडन मोटर में डाइस खेलने वाला, कॉपर स्केल मिरर मिला है, और बहुत important dog chasing a deer in bronze metal, ये भी आपको यहाँ पे देखने को मिला है। A red sandstone male torso have been excavated, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आपका हड़प्पा का है, आपको याद रखना है। रावी रिवर के बैंक में ये सिविलाइजेशन है, पाकिस्तान में, यहाँ पे वीट एंड बार्ले का ट्रेसेस मिला है, dog chasing deer bronze metal में, और योनी मदर गॉडेस का फिगर यहाँ पे मिला है, two row of six granaries, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको यहाँ मिला है। नेक्स्ट है हमारा मोहनजोदारो। मोहनजोदारो कहाँ है? ये भी पाकिस्तान में है, इंडस रिवर में। मचाज में आपका एम टू में एक मोहनजोदारो था और एक मेहरगढ़ था ना, ये रिवर इंडस में मिला है। यहाँ पे सिटाडेल है, ग्रेट बाथ नहाने के लिए बहुत बड़ा जगह है, ग्रेट ग्रैनरी, यहाँ पे सब ग्रेट ग्रेट चीजें मिली है। देखो citadel, citadel, great bath, great granary, फिर मरने के बाद जो क्रिमेशन बरियल है वो स्कल्पचर मिला है यहाँ पे, बियर्डेड प्रीस्ट एक बहुत फेमस है यहाँ पे जो मिला है, और bronze statue of a dancing girl. देखो bronze statue of a dancing girl Mohenjodaro में मिला है क्योंकि मोहनजोदारो बहुत ग्रेट है, लेकिन मदर गॉडेस स्कल्पचर जो मिला है वो हड़प्पा में मिला है। ऐसे करके डिफ्रेंशिएट करके याद हो गया आप। और एक पशुपति सील भी आपका मोहनजोदारो से मिला है। नेक्स्ट आपका है धोलावीरा। धोलावीरा हमारा गुजरात का ये लोकेशन है। धोलावीरा बहुत फेमस इसका फीचर है वाटर रिजर्वर के लिए ये, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूनिक वाटर हार्नेसिंग सिस्टम रहा है, डैम्स, एम्बैंकमेंट्स, क्योंकि देखो गुजरात हमारा इंडिया में अगर आप देखोगे तो this part is Gujarat और इस साइड में क्या है आपका अरेबियन सी है आपका, तो सी से लोकेटेड है ना, सी से नियर है, तो आप इसको ट्रेस करोगे अपने दिमाग में किस चीज़ से रिलेट करके, वाटर से रिलेट करके, कि डैम्स, एम्बैंकमेंट्स, ये सारा आपका धोलावीरा में होगा। Inscription comprising ten large signs like advertisement board, और ये लार्जेस्ट आई आपका Indus valley city to be discovered, ठीक है, largest Indus valley, Indus valley city जो है आपका वो धोलावीरा हो जाएगा, लेकिन लार्जेस्ट साइट जो है ना वो राखीगढ़ी होगा। तो देखो यहाँ पे मैंने आपको ये दोनों चीज़ एक ही जगह पे लिख दिया ताकि कंफ्यूजन ना हो। सिटी, आप सिटी के बारे में जब आप बात करोगे then you will be talking about what? You will be talking about, when you will talk about city, you will be talking about, um, Dholavira. But then if you will be talking about site, then site अब आपका क्या हो जाएगा, राखी गढ़ी आपका सबसे ज़्यादा बड़ा साइट हो जाएगा, ठीक है, इतना क्लियर है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है हमारा लोथल। लोथल को Manchester of Indus valley civilization में बोलते हैं, ये भी आपका गुजरात का ही लोकेशन है, ठीक है। इंपॉर्टेंट साइट है ये नेवल ट्रेड के लिए, आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स के लिए। यहाँ पे आपका, अ, नेवल के लिए आप लोथल को याद रखोगे। अ, ओके, मैंने आपको ना लार्जेस्ट सिटी बता दिया, स्मॉलेस्ट इंडस वैली, अ, सिटी नहीं बताया, वो है अला हिंदो, that is in Pakistan. तो largest site Rakhigarhi, largest city आपका धोलावीरा, स्मॉलेस्ट सिटी आपका अला हिंदो। Clear? Okay, Lothal, Lothal आपका मैनचेस्टर बोलते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन का, ये गुजरात में लोकेटेड है और ये ट्रेड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सी रूट से हो रहा है ना, वहाँ पे सी रूट से कनेक्शन आपका। तो यहाँ पे आप एक फायर अल्टर बहुत इंपॉर्टेंट याद रखोगे, राइस हस्क मिला है, ठीक है, चेस है ना, terracotta figure of horse and ship, horse and ship का टेराकोटा फिगर मिला है और यहाँ पे भी प्रैक्टिस होता था बरियल एंड क्रिमेटेड रिमेन्स। तो ये आपका इतना हो गया। ओके, देखो ये मैंने ना यहाँ पे लिखा हुआ है ऑलरेडी, मैं यहाँ पे लिख दी हूँ, है ना, आपका मोहनजोदारो, मेहरगढ़, अला हिंदू, चाहुनदारो, अम-, अमरी, अम, एच से हड़प्पा, सुक्ता गेंदौर, आपका के से कोड दीजिए और कुछ कोड दीजिए, कोड समथिंग कुछ है। एंड देखो ये के मैंने रखा है ना because my, my nick name is Kiran, तो इसलिए के एन जी गनेरी वाली भी एक होती है, N G is like my name is Gufrana if you remember. तो ये ऐसा ना एक छोटा सा, अ, इसमें जी को भी लगा करके मैंने अपना सा ट्रिक डिज़ाइन किया है, तो आप भी अपना ट्रिक ऐसे कुछ डिज़ाइन करके you can try to remember this. Okay, चलो अब हम नेक्स्ट साइट देखेंगे। हमारा जो नेक्स्ट साइट है वो है राखी गढ़ी। और राखी गढ़ी तो जैसे मैंने आपको बता दिया ये लार्जेस्ट साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन का। अब बता सकता है कोई मुझे कि largest site Indus valley civilization का ये है तो लार्जेस्ट सिटी क्या है? हम्म, जल्दी से बताओ, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया ना, लार्जेस्ट सिटी है Dholavira and smallest city is Alahindo. Okay, तो राखीगढ़ी आपका लार्जेस्ट साइट है। ये आपकी प्रोविंशियल कैपिटल है हड़प्पन सिविलाइजेशन की, ठीक है। यहाँ पे आपको अगेन ग्रेनरी, टेराकोटा ब्रिक्स ये सब मिला। देखो क्या क्या मिला है ना, ये सब बहुत प्रोबेबल क्वेश्चंस होता है यूपीएससी का, तो आपको ना थोड़ा इन सब चीज़ों में ध्यान देना है कहाँ पे क्या मिला है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस जो है वो पूछे जा सकते हैं, चांसेस होता है ये सारे क्वेश्चन पूछने का। नेक्स्ट is रोपर। रोपर ये आपका जो लोकेशन है, अगर आपको पता होगा आई थिंक रोपर कांजली एक रामसर साइट भी है पंजाब में, और ये Ropar Ramsar site is a different concept. Ramsar site आपका इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी का सेक्शन आता है। ये यूपीएससी ना बहुत हॉलिस्टिक चीज़ें होती है, आप कुछ कहीं पढ़ोगे ना उस चीज़ को कहीं और से रिलेट कर सकते हो एकदम बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। तो रोपर जो है ये आपका पंजाब में है। इसका बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है dog buried with a human और ओवल पिट में, ठीक है। तो ये चीज़ आप यहाँ पे मार्क करोगे, यहाँ पे रोपर में ये देखने को मिलता है, ठीक है। और रोपर साइट की एक और फीचर है कि ये फर्स्ट हड़प्पन साइट हमें मिला है इंडिपेंडेंस के बाद, जब हमारा इंडिया आज़ाद हुआ, ठीक है, तो ये फर्स्ट हड़प्पन साइट हमारा आफ्टर इंडिया गॉट फ्रीडम ये हमारा रोपर है। And dog buried with human ये यहाँ का इंपॉर्टेंट फीचर है जो आपको ध्यान रखना है। Next is Balathal and Kalibangan, ये दोनों राजस्थान की सीट है, ये राजस्थान की नॉट सीट साइट है, ठीक है। यहाँ पे बैंगल फैक्ट्री मिला है, ये आप इंपॉर्टेंट मार्क करोगे। टॉय कार्ट मिला है यहाँ पे, ठीक है। कैमल का बोन्स मिला है, क्योंकि देखो राजस्थान के बारे में बात कर रहे हैं ना हम, राजस्थान के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये आपका यहाँ पे ये सारी चीज़ मिली है, कैमल का बोन्स वहाँ पे मिला है। फायर अल्टर आपका यहाँ पे मिला है। और थोड़ी देर पहले हमने फायर अल्टर कहाँ पे देखा, मैंने बोला ना कि फायर अल्टर को मार्क कर लो, हम्म, ये देखो लोथल में मैंने मार्क करा ना फायर अल्टर, तो आपको अभी फायर अल्टर कहाँ मिल गया, एक लोथल में मिल गया फायर अल्टर, और अभी आपको फायर अल्टर कहाँ मिल गया है, आपका कालीबंगन में मिल गया है, कालीबंगन में मिल गया। तो ऐसे आप चीज़ों को ध्यान देते रहोगे, ठीक है। सुरकोटडा, सुर, देखो Sutkagen Dor is different, Surkotada is different, ठीक है। तो मैंने जो आपको पाकिस्तान वाला साइट बताया ना, that was Sutkagen Dor which you can see over here, ये आपका पाकिस्तान का साइट है, लेकिन सुरकोटडा ये इंडिया में है, ये गुजरात की साइट है, ठीक है। और यहाँ से हॉर्स का रिमेन्स मिला है, नॉट सुक्ता गेंदौर, सुरकोटडा यहाँ से हॉर्स का रिमेन, एंड ये यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुकी है ऑलरेडी। तो हो गया सुरका सुरकाटोडा हो गया आपका। नेक्स्ट is Banawali, Banawali आपकी हरियाणा की साइट है, ठीक है। ये ऑन द ड्राइड, अब जो सरस्वती रिवर है, जो माइटी सरस्वती है, जो हम बोलते हैं कि which is not visible to us, तो ये जो सरस्वती रिवर के साइट में आपको, उम, बनावली साइट आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आपको lapis lazuli, again fire altar देख रहे हो, बनावली हमने L P L B B है ना, अ-, अगेन हमारा, अ, बलाथल कालीबंगन हो गया ना, के लोथल बलाथल कालीबंगन एंड हमारा अभी जो हम बनावली कर रहे हैं यहाँ पे भी हमारा फायर अल्टर हो गया। तो ये सारे लोकेशन में हमें क्या देखने को मिल रही है, है ना, फायर अल्टर। फिर only city with radial streets, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि बस रेडियल स्ट्रीट कहाँ मिला है, बनावली बनाया हुआ है, radial street Banawali radial street करके बनाया हुआ है। तो थोड़ा थोड़ा देखो अपने दिलो दिमाग में चीज़ों को ना ऐसे फिक्स करने की कोशिश करो, ठीक है, ताकि आपका कॉन्सेप्ट जो है थोड़ा क्लियर होता जाए। एक्चुअली तो ये नहीं बोलेंगे कि यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट है, सच्चाई तो ये है, ये बोलेंगे कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा रटिफिकेशन की ज़रूरत है क्योंकि ये सारी चीज़ें आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट हमारा आलमगीरपुर आता है, ये हमारा मेरठ में है, ये हमारा ईस्टर्न मोस्ट आईवीसी साइट है। अब देखो ये हमारा इंडिया हुआ ना, इंडिया हुआ, इंडस वैली हमारा कहाँ फैला हुआ है, इतने दूर में फैला हुआ है, है ना, तो इ-, इतने दूर में फैला हुआ है ना, तो इसमें कुछ आपका southern most, eastern most, northern most and western most, ये हमें पढ़ना है। तो इसमें कुछ साइट्स है जो हम देखेंगे कि सबसे ज़्यादा नदर्न मोस्ट कौन सा साइट है, ईस्टर्न मोस्ट साइट। तो अभी सबसे पहले हमने देखा आलमगीरपुर, आलमगीरपुर जो आपका है ये सबसे ईस्टर्न मोस्ट है, आलमगीरपुर, या फिर इसको आप ऐसे करके लिख लो यहाँ पे आलमगीरपुर, ठीक है, आलमगीरपुर हो गया। Next is Chanhudaro, uh, Mehrgarh, again Mehrgarh is in Pakistan. तो मे-, मेहरगढ़ जो है वो प्रेजेंट डे पाकिस्तान में, ये, अ, प्रीकर्सर बोला जाता है इंडस वैली सिविलाइजेशन का मेहरगढ़ को। तो प्रीकर्सर कौन सा है इंडस वैली सिविलाइजेशन का? Precursor of Indus Valley civilization is Mehrgarh. Okay, खत्म आपका। चाहुनदारो, अपना चाहुनदारो भी आपका कहाँ है? पाकिस्तान में। ये ओनली इंडस वैली साइट है ना, चाहुन, सी से चाहुन होता है, विदाउट अ सिटाडेल, यहाँ पे सिटाडेल नहीं है आपकी, तो चाहुनदारो डन, ठीक है। बीड मेकिंग फैक्ट्री यहाँ पे है आपका, और यूज ऑफ लिपस्टिक यहाँ पे मिला है, ये ऐसे आप ध्यान देंगे। फिर कोट दीजी अगेन पाकिस्तान में है, तो ये बस आप डेफिनेशन याद। सुक्ता गेंदौर ये आपके वेस्टर्न मोस्ट साइट है, ईस्टर्न मोस्ट आलमगीरपुर हुआ, वेस्टर्न मोस्ट आपका क्या, सुक्ता गेंदौर। लेकिन सुरकोटडा कहाँ है आपका? सुरकोटडा इज इन हमारा वो इंडिया में है, गुजरात में है। थोड़ी देर पहले उस चीज़ को हमने कवर किया ना, वहाँ पे हमें क्या मिला था, हॉर्स के रिमेन्स मिले थे, we covered it ना थोड़ी देर पहले।
देखो actual remains of horse Surkotada, ये कहाँ, गुजरात में, ठीक है, सुक्ता के अंदर हो गया। फिर बालू, बालू जो आपकी साइट है ये आपकी हरियाणा की साइट है। बालू कहाँ है आपका, हरियाणा में है। ओके, तो ये साइट आपकी हरियाणा की साइट है बालू। हम्म, उसके बाद यहाँ पे आपको वेरियस प्लांट्स रिमेन मिला है और यहाँ पे एविडेंस मिला है गार्लिक का, तो थोड़ा आप इस चीज़ को ध्यान देंगे। नेक्स्ट दायमाबाद महाराष्ट्र में, ये आपकी वेस्टर्न मोस्ट साइट है, मतलब यहाँ पे आप लिखेंगे दायमाबाद, ये आपकी, तो ये आपका क्या हो गया दायमाबाद, ये आपका क्या हो गया वेस्टर्न मोस्ट सुक्ता गेंदौर, और सबसे नदर्न मोस्ट आपका होता है मांडा, ठीक है, मांड, मांडा या मांड बोलते हैं इसको, ये जम्मू, जम्मू एंड कश्मीर होता है। तो आपका चार डिवीजन जो है, सबसे नदर्न, सदर्न, ईस्टर्न और वेस्टर्न, आपको ये चीज़ ध्यान देना है, ठीक है। केरला नो धोरो ये गुजरात में है, ये सॉल्ट प्रोडक्शन साइट है इंडस वैली का। फिर देखो कोट बाला, मैंने बोला कोट के टू लिखा था मैंने, तो एक कोट बाला है, एक कोट डीजी है, जो यहाँ पे I was not able to recall, Kot DG and Kot Bala, है ना, ये हो गया। तो ये मेरा ट्रिक है, मचाज में एम स्क्वायर के टू है ना, एन जी से मेरा नाम, क्योंकि के टू के से मेरा नाम है, एन जी से मेरा नाम है गनेरी वाला, के टू कोट दीजी कोट वाला, एंड ये तो ऐसे करके मैंने पाकिस्तान के साइट्स को याद रखा है। आप अपना कोई ट्रिक बना करके याद रखेंगे। मांड जम्मू एंड कश्मीर में है, नदर्न मोस्ट साइट्स है। फिर कुछ प्रोमिनेंट साइट्स है जो देखो गनेरी वाला यहाँ पे लिखा ना, ये पंजाब, मतलब ये पंजाब आपका पाकिस्तान के बारे में बात हो रहा है पंजाब, तो ये ऐसे करके आपके सारे साइट्स को ध्यान देना है। तो इस बुक में जितने साइट्स थे वो सारे साइट्स और उसके फीचर्स मैंने आपको कवर करवा दिया है। I hope आप अभी आप थोड़ा सा चीज़ों को कनेक्ट कर पा रहे होंगे, बार बार पढ़ते पढ़ते आपको चीज़ें याद होने लगेगी। तो ये लोकेशन भी आपको कुछ कुछ याद रखना है, क्योंकि अगर आप आंसर लिखोगे इंडस वैली साइट के बारे में तो कुछ तो मेंशन करोगे ना कि कहाँ हमें हॉर्स रिमेन्स मिला, कहाँ पे हमारे, हमारे पास ग्रेड बात मिला, ग्रेनरीज मिला, तो वो सब बताने के लिए आपको होगा। अब हम देखेंगे आर्किटेक्चर क्या आ रहा है हमारा इंडस वैली सिविलाइजेशन में। तो आर्किटेक्चर जो, उम, हड़प्पा एंड मोहनजोदारो था ना, ये मैंने अर्बन प्लानिंग के लिए फेमस है, ये चीज़ मैंने आपको बताया। तो यहाँ की ना बहुत रिमार्केबल आर्किटेक्चर रही है, ठीक है। ये लोग जो टाउन्स था ना उसको एक rectangular grid pattern, grid pattern मतलब देखो ये इस तरीके से इनकी ये ग्रिड पैटर्न बोलते हैं। तो देखो इस तरह से इनका टाउन प्लानिंग था कि आपको ऊपर से देखोगे तो लगेगा कि एक ग्रिड के जैसा बना हुआ है। तो ये इन, इनका जो प्लानिंग था वो देखो, मतलब एकदम, अ, होता है ना कि engineering was not at present at that time, लेकिन our ancestors knew the art of engineering at that time also, ठीक है।
जो रोड्स थे आपके वो नॉर्थ साउथ और ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में थे। और देखो सबको ये क्या आपके 90 डिग्री एंगल में कट कर रहे हैं ना, ये देखो ये का 90 डिग्री एंगल में सब कर रहे हैं ना, तो रोड्स आपके नॉर्थ से साउथ और ईस्ट से वेस्ट चल रहे थे और 90 डिग्री एंगल्स में, राइट एंगल्स में वहाँ पे कट रहे थे। तीन तरह के बिल्डिंग्स हम, हमें समझ में आती है ये सारी साइट से, एक्सकेवेशन साइट से, ठीक है। एक dwelling houses, public building and public bath. तो ये हमें तीन तरीके के हाउसेस यहाँ से समझ में आई है। ड्वेलिंग हाउसेस हो गया आपका, पब्लिक बिल्डिंग हो गया, देखो ग्रेट बाथ, ग्रेट ग्रैनरी, सब पब्लिक हो गया ना, और पब्लिक बाथ आपका हो गया। अब हड़प्पन्स जो है ना, ये जो घर बनाते थे ये ऐसे वैसे घर नहीं बनाते थे कि ये बस, अम, ईटा बालू निकाला और घर बना दिया। ये लोग they knew the art of burning the bricks, कि ब्रिक को आप बर्न करके आप किसी चीज़ से जॉइन करोगे। ये लोग जॉइन करने के लिए जिप्सम मोटर का इस्तेमाल करते थे, तो उससे क्या होता था ना, चीज़ें अच्छे से जॉइंट हो जाती थी। इसीलिए तो आज तक हम वो सब चीज़ों को देख पा रहे हैं ना, वरना तो इतने साल पार हो गए हैं, ये सारा चीज़ तो धरती में समा जाना चाहिए, इनका तो थोड़ा सा अंश भी नहीं हमें मिलता। बट देखो वो लोग बर्न्ट ब्रिक्स यूज़ करते थे, उसके बाद कंस्ट्रक्शन के लिए ये यूज़ करते थे, फिर वो बेक्ड ब्रिक को ये लोग ज्वाइन करते थे जिप्सम मोटर। हम लोग आजकल सीमेंट यूज़ करते हैं ना, ये लोग जिप्सम मोटर यूज़ किया करते थे, जिसके वजह से वो जो बाइंडिंग होती थी दो ब्रिक्स की वो काफ़ी अच्छे से हो जाती थी, ठीक है। सिटी को ये लोग दो पार्ट में डिवाइड करते थे, एक अप्रेज्ड सिटाडेल होता था और एक लोअर पार्ट होता था, जैसे आप इस फिगर में देख रहे हैं, है ना, ये सिटाडेल है, ये लोअर पार्ट है। ओके, अब मुझे बताओ the only Harappan site without a citadel, जो मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, उसका नाम है छाहुनदारो। एक छाहुनदारो ही साइट था जहाँ पे कोई सिटाडेल नहीं मिली थी, है ना, ऐसे। और only Harappan site with radial drainage pattern. देखो यहाँ पे ड्रेनेज पैटर्न, अभी हम ड्रेनेज पैटर्न के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे ड्रेनेज पैटर्न जो है थोड़ा डिफरेंट होगा। रेडियल ड्रेनेज पैटर्न आपको बस एक ही जगह पे मिला था, उसका नाम है बनावली। ये मैं पीछे का थोड़ा आपको रिवाइज करवा रही हूँ, ठीक है। तो, अ, coming back to the topic, okay, तो ऐसा है कि आपका जो, अ, दो पार्ट में डिवाइडेड था city, citadel and lower part. तो ऐसा माना जाता है कि जो अपर पोर्शन था ना, देखो ये वेस्ट साइड में और ये ईस्ट साइड में है, तो अपर पोर्शन में आपके जो थोड़ा, उम, नाइट्स, अर्ल्स, जैसे हम लोग इंग्लैंड में बोलते हैं ना, जो, जो लोग जिनकी उस सोसाइटी में, उस वक्त के सोसाइटी में थोड़ा ज़्यादा, अ, बोलते हैं ना दबदबा है, जैसे कि आजकल हम लोग बोलते हैं कि ओके पॉलिटिशियन है, बड़े लोग हैं, है ना, गवर्नमेंट, गवर्नमेंट सर्वेंट्स है, ब्यूरोक्रेट्स है, nowadays we say all these things ना। तो वैसे टाइप के लोग जो थोड़ा ज़्यादा, अ, इन्फ्लुएंशियल लोग थे या फिर पावरफुल लोग आप बोल दीजिए, तो वो लोग कहाँ रहते थे? वो लोग up-, upper part of the city में रहते थे। लेकिन आपका वन मिनट, लेकिन आप, आपके जो नॉर्मल पब्लिक होती थी, नॉर्मल पब्लिक आपकी कहाँ रहती थी? They use to, normal public use to live in which part of the city? They use to live in the lower part of the city. तो ये थोड़ा डिफरेंस आपको पता होना चाहिए इसके बारे में, upraised citadel and lower building, ठीक है। अब देखो अपरेज्ड सिटाडेल कहाँ है? वेस्टर्न पार्ट में है, ठीक है। यहाँ पे क्या कंस्ट्रक्ट होता था? Granaries, administrative building, pillared halls, courtyard, ठीक है। और यहाँ पे रेसिडेंस रहा है रूलर्स एंड एरिस्टोक्रेट्स का, जो which I have already explained to you, ठीक है। उसके बाद Indus valley civilizations do not have large monumental structure, जैसे कि टेंपल या फिर पैलेसेस, जो ना बहुत बड़ा बड़ा पैलेसेस हम जो देखने को मिला है हमें इजिप्शियन और मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन में, ये सारी चीज़ें हमें वहाँ पे देखने को नहीं मिली। हाँ ये ज़रूर है कि अपर पार्ट ऑफ दी जो आपका सिटी है वहाँ पे आपके aristocrats and rulers, high, high class होता है ना, वो लोग रहते थे। High class in term of maybe in term of economic capacity, तो वो लोग रहते थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि उन लोगों ने अपने लिए बड़ा बड़ा पैलेस बना रखा है, दिस वाज नॉट फाउंड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो ग्रेनरीज रखने के लिए उन्होंने जो बनाया ना, हमने पढ़ा हड़प्पन साइड, साइड में टू, uh, रो ऑफ सिक्स ग्रेनरीज, तो ये ग्रेनरीज को भी ना ये लोग बहुत ही इंटेलिजेंटली डिज़ाइन करते थे और इसको ना एक रेज्ड प्लेटफॉर्म में रखते थे। ये प्लेटफॉर्म हुआ, यहाँ पे आपकी ग्रीनरी रखने का जो भी ये लोग का एक्स वाई जेड बनता था यहाँ पे बनता था, ताकि पानी से ना बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट ना हो पाए यहाँ पे, ठीक है। उसमें ये लोग स्ट्रैटेजिक एयर डक्ट्स बनाते थे ताकि वो ग्रेन्स जो है ख़राब ना हो, ठीक है, ख़राब ना हो, इसलिए स्ट्रैटेजिक एयर डक्ट्स वहाँ पे देते थे। उसके बाद, अ, ता-, अप, अपरेज्ड में डालते थे क्योंकि पेस्ट अटैक वगैरह से प्रिजर्व कर सके। तो देखो कितना प्लानिंग के साथ यहाँ पे चलते थे। इंपॉर्टेंट फीचर यहाँ पे पब्लिक बाथ है ना, हड़प्पा में हमने पढ़ा था पब्लिक बाथ, तो मे भी हो सकता है, अ, देखो ये ग्रेट बाथ जो है आपका मोहनजोदारो से मिला हुआ है, है ना, तो मे भी हो सकता है पब्लिक बाथ ये चीज़ मिलने की रीज़न भी यही होगी ना कि यहाँ पे रिचुअलिस्टिक क्लेंजिंग या फिर कुछ ऐसा कल्चर होगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद ये जो आपका बाथ था ना, उसके पास में भी रूम्स, गैलरीज ये सारे देखने को मिले हैं ना, छोटा छोटा आपको देखने को मिल रहा होगा। जैसे एग्जाम्पल ग्रेट बाथ जो हम मोहनजोदारो से एग्जिक्यूट हुआ है हमारा, the great bath of Mohenjodaro, ठीक है। In the lower part of the city small one roomed houses मिला है, ठीक है, विच जो आपका वर्किंग क्लास के, अ, जो लोग होते थे वो लोग मे भी उसको क्वार्टर के जैसा यूज कर रहे होंगे, तो ये हमें वहाँ से देखने को मिला है। Some of the houses have stairs, stairs देखने को मिला है, ठीक है। ये भी हम पता चलता है इससे कि स्टेयर्स है तो मे बी वो लोग डबल स्टोरीड हाउसेस में भी रह से, रह सकते थे। प्राइवेट वेल्स मिला है, ठीक है, प्रॉपरली वेंटिलेटेड बाथरूम मिला है। और इनका जो बहुत स्ट्राइकिंग फीचर है मैंने आपको बताया ड्रेनेज, रेडियल ड्रेनेज हमें बस बनावली से मिला है, बट एडवांस्ड ड्रेनेज सिस्टम बोलते हैं ना, जैसे कि स्मॉल स्मॉल ड्रेनेज हर हाउस में जा रहा था और वो लार्जर ड्रेन से कनेक्ट हो रहा था और वो मेन रोड के साइड साइड में चल रहा था। जैसे ये आपका मेन रोड है ना और ये आपका घर है, सपोज ये आपका सारा घर है, तो ड्रेनेज आपका क्या ऐसे कनेक्ट है ना, और ये पाइप और यहाँ पे आपका पाइप होगा, है ना, ये रोड है, तो ऐसे ड्रेनेज भी यहाँ पे मिला है, ठीक है। और ये ड्रेनेज का जो कवर था ना, अगर देखो ये साइड में रोड है, यहाँ से आपकी ड्रेनेज चल रही है, तो ये ना बहुत लूजली था ताकि यहाँ पे इसको ओपन करके ना इसको क्लीनिंग कर सके, यहाँ पे आपका क्या हो कि वाटर क्लॉग ना हो, क्लीनिंग और मेंटेनेंस में इजी हो। तो ये सारे फीचर्स हैं जो अगर क्वेश्चन आता है आपको हड़प्पा के बारे में लिखने के लिए, तो ये सारे डायमेंशन आपके आंसर में कवर होनी चाहिए। आई, I hope थोड़ा सा चीज़ें कवर हुई है। तो ये सारा बुक धीरे-धीरे हम ऐसे ही एक्सप्लेन करते हुए जाएंगे, ओके। फिर सेस्पीट्स, सेस्पीट्स के बारे में तो मैंने आपको बता दिया कि आपका लूजली वो था आपका, ताकि क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस के लिए हो। हाइजीन में बहुत ज़्यादा ध्यान दिए ये लोग, पर्सनल और पब्लिक दोनों हाइजीन में, ठीक है। Presence of wells has also be observed at many site, ठीक है। बहुत स्कॉलर्स आर्ग्यू करते हैं ना कि Mesopotamian people of Tigris and Euphrates valley, जो हमारा मेसोपोटामियम दूसरा सिविलाइजेशन है, तो ये लोग टिग्रिस एंड यूफ्रेट्स वैली वाले एंड इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों को मेलुहा बुलाते थे। क्या बुलाते थे? मेलुहा, है ना। ये भी आपका बोला जाता है, ये क्या, इसको Meluhha. And many Indus valley seals have been found in Mesopotamia. इससे हमें क्या पता चलता है? इससे हमें यही पता चलता है कि these people had a flourishing trade. और ट्रेड के लिए हमने कौन सा साइट लोकेशन को याद किया है? हमने लोथल के बारे में पढ़ा है ना, लोथल के बारे में गुजरात वाला साइड में ट्रेड के लिए वो काफ़ी फ्लरिशिंग लोकेशन था, वहाँ से सील्स एंड ऑल के रिमेन्स भी पाए गए हैं, है ना। चलो नेक्स्ट अब हम स्कल्पचर्स देखेंगे। अब हड़प्पन सिविलाइजेशन का हमने सारा क्या देख लिया, आर्किटेक्चर देख लिया हड़प्पन सिविलाइजेशन का। तो आप सेम अपना एक ये पेज लेंगे, हड़प्पन सिविलाइजेशन लिखेंगे, आर्किटेक्चर लिखेंगे एंड पॉइंट्स लिखना स्टार्ट कर लो, ठीक है। Rectangular grid pattern, right angle, road right angle, dwelling houses, public houses and public bath, burnt brick, gypsum mortar, upraised citadel, है ना, एंड then आपका लोअर पार्ट, ठीक है, लोअर सिटी, है ना। फिर आप लिखोगे हाइजीन, बाथिंग, एग्जाम्पल में आपका great bath, ritualistic cleansing, no palace, no temples, ऐसे करके आप शॉर्टकट में इस चीज़ का भी नोट्स बना लोगे। एंड लास्ट इज, लास्ट इसमें लिखोगे ड्रेन्स, है ना। तो ये आपका पूरा इंडस वैली हड़प्पन सिविलाइजेशन का आर्किटेक्चर हो जाएगा। ये पेज तो पूरा फुल नहीं होगा, हाफ पेज में आप इसमें आप स्कल्पचर लिखोगे कि स्कल्पचर में हमें क्या-क्या मिला है, ठीक है। तो स्कल्पचर में हम commonly found seals, bronze figure या फिर पॉटरीज के बारे में देखेंगे, ठीक है। Archaeologist have found numerous seals of different shapes and sizes. यहाँ पे आपका हर एक लोकेशन में डिफरेंट से शेप एंड डिफरेंट साइज का मिला है, ठीक है। ज़्यादातर जो सील्स है ना वो स्क्वायर शेप का मिला है यहाँ पे, ठीक है। लेकिन triangular, rectangular, circular, circular seals भी मिले हैं, ध्यान देना। ये सारा स्टेटमेंट्स बन सकता है आपका प्रीलिम्स में, और ये पढ़, पढ़ ही हम इसलिए रहे हैं prelims plus mains point of view से हम पढ़ रहे हैं ताकि आप आंसर्स भी लिख पाओ इन चीज़ों को लेकर के, है ना। तो यहाँ पे आपका सर्कुलर सील्स भी मिला है। स्टीयरटाइट, स्टीयरटाइट एक सॉफ्ट स्टोन होता है जो कि रिवर बेड में पाया जाता है, ठीक है। ये this is the most common material use to make seals. हाँ, तो सील्स बनाने के लिए जो सबसे कॉमन मटेरियल यूज किया गया है वो है आपका स्टीयरटाइट। तो आप स्टीयरटाइट पे ध्यान देंगे, ठीक है। और स-, हमारा सील्स हर शेप में मिला है, सबसे ज़्यादा स्क्वायर में मिला है, but even we have got in triangular, rectangular and even in circular shape, ठीक है। और स्टीयरटाइट कॉमन मटेरियल यूज हुआ है सील बनाने के लिए, ठीक है। लेकिन आपका कॉपर, फियांस, टेराकोटा ये सील्स भी आपका मिला है। In fact gold and ivory seal भी मिला है। तो अगर आपको बोला जाए कि Indus valley civilization people were, were about, were aware about gold, तो आप क्या बोलोगे? दे वेर अवेयर और they were not. So yes, they were aware about gold, क्योंकि हमें आपका सील्स जो मिला है गोल्ड, गोल्डन होता है ना, आपका गोल्ड सील भी होता है, अ, ये भी आपका मिला है आपका, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आपका, अ, हो गया हमारा। उसके बाद ना सारे सील्स में जो इंस्क्रिप्शंस यूज हुए हैं ना, ये एक पिक्टोग्राफिक स्क्रिप्ट है। पिक्टोग्राफिक मतलब पिक्चर्स के थ्रू ये सारी चीज़ें दिखाई गई हैं। और ये, अ, पिक्चर्स के, और ये, ये पिक्चर्स जो है ना अभी तक ना कोई डिसाइफर नहीं कर पाया है कि ये क्या बोलना चाह रहे हैं, तो ये भी चीज़ आपको ध्यान देना है। और जैसे कि नॉर्मल हम लोग अगर इंग्लिश लिखते हैं ना, तो देखो नॉर्मल अगर हम लोग इंग्लिश लिखते हैं तो कैसे लिखते हैं हम लोग, वेस्ट टू ईस्ट जाता है। उर्दू लिखते हैं हम लोग, अ, जैसे मैं अपना नाम है ना, या ठीक है, उर्दू हम लोग लिखे हैं तो उर्दू हम लोग लिखते हैं तो ये हम, हम कैसे स्टार्ट करते हैं, ईस्ट टू वेस्ट, ये उर्दू लिखा है मैंने, तो ईस्ट टू वेस्ट हम लेकर के जाते हैं। जैसे कि ऐसे लिखते हैं, ठीक है, उर्दू। तो हम ईस्ट टू वेस्ट लेकर के जाते हैं और ये वेस्ट टू ईस्ट लेकर के जाते हैं, लेकिन जो हमारा वन डायरेक्शन में लिखते हैं, इंडस वैली का जो इंस्क्रिप्शन था ना वो बाई डायरेक्शनल था, मतलब राइटिंग स्टाइल आपका दोनों साइड से होता था, right to left and left to right on the other side. तो ये भी आपका देखने को मिला है यहाँ पे बाई डायरेक्शनल, ठीक है। एनिमल इंप्रेशंस मिले हैं यहाँ पे जनरली फाइव, ठीक है, जो कि आपका कॉमन एनिमल, बहुत कॉमन एनिमल जो यहाँ पे मेंशन है ना वो यूनिकॉर्न। अब यूनिकॉर्न इनका राइनोसोरस यूनिकॉर्न था या फिर यूनिकॉर्न इनका कुछ एक स्पीशीज था, we are not still aware about that, but यहाँ पे बहुत सारे इंस्क्रिप्शन में उनका यूनिकॉर्न का सिंबल देखने को मिला है। Humped bull, rhinoceros, tiger, elephant, buffalo, bison, goat, ibex, crocodile, ये सब मिला है। लेकिन लायन आपको दिख रहा है क्या? नो, लायन नहीं। हॉर्स आपको दिख रहा है क्या? हम्म? लेकिन cow, no evidence of cow has been found on any seal. तो आपको ये चीज़ भी ध्यान देना है कि आपका कोई भी काउ का uh, जो एविडेंस है नहीं मिल रहा है। No cow, no horse, no lion. तो थो, थोड़ा सा स्पेसिफिक जो क्वेश्चन आ सकता है मैं वो चीज़ बता रही हूँ, ठीक है। देखो जनरली इंस्क्रिप्शन ना, ये जैसे सपोज एक स्क्वायर शील है तो फ्रंट अगर आप ऐसे थ्री डी, थोड़ा थ्री डी फिगर बनाओ, ठीक है, ये आपकी सील है, तो आपका जो इंस्क्रिप्शन है सपोज यहाँ पे है फ्रंट और यहाँ पे आपका नीचे है, लेकिन कहीं कहीं ना थर्ड साइड में भी दिया हुआ है, तो आपका टू साइड्स नहीं थर्ड साइड साइड में भी इंस्क्रिप्शन है। और सील्स आपका जनरली कमर्शियल पर्पस के लिए यूज़ होता था, जैसे कि हमें बहुत सारा डिस्कवरी मिला है ना मेसोपोटामिया में इंडस वैली का, तो मे भी हो सकता है कि ट्रेड के लिए ये होता था। और फिर हम लोथल, धोलावीरा ये सारे साइट्स के बारे में बात कर रहे हैं गुजरात का ट्रेड के लिए, ठीक है। कुछ सील्स में तो होल भी थे, ठीक है, और they are found even on dead bodies. तो जैसे कि उससे ये समझ में आता है कि कोई तावीज़ एम्यूलेट्स के लिए वो लोग यूज़ करते थे, ठीक है। जैसे कि अभी हमारे पास आधार कार्ड है ना, तो मे बी वो उनके लिए आइडेंटिफिकेशन के लिए यूज़ हो हो सकता है। फिर mathematical images have also been found in some seals, जैसे कि हमें समझ में आता है कि वो एजुकेशनल पर्पस के लिए यूज़ हो सकता। और सील्स में कुछ कुछ सील्स में स्वास्तिका का डिज़ाइन भी पाया गया, तो फेमस आपका पशुपति सील, ये हम हमारा मोहनजोदारो से ये जो लोकेशन है पाकिस्तान की, वहाँ से हमें पशुपति सील भी मिला है। तो ये थोड़ा आपका सील से हो गया हड़प्पा का स्कल्पचर पार्ट हम कवर कर रहे हैं, तो हमने सील को कवर कर दिया है, है ना। Let me clear this page. तो आपको पता है नोट्स कैसे बनाना है आपको इस चीज़ का शॉर्ट में, ताकि वो आपको लास्ट मिनट रिवीजन में हेल्प करे, है ना। यू आर अवेयर, तो लिख लो या फिर I should again tell you क्या क्या लिखना है यहाँ पे।
तो डिफरेंट शेप्स लिखोगे, स्क्वायर उसमें प्रीडोमिनेंट लिखोगे, and then you will be writing about steatite, फिर पिक्चो, पिक्टोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन डिसाइफर नहीं हुआ है, बाई डायरेक्शनल होता है, एनिमल इंप्रेशंस मिला है, नो एविडेंस ऑफ काउ मिला है, थर्ड साइट में भी होता है, एजुकेशनल पर्पस के लिए यूज़ हुआ है, कमर्शियल पर्पस के लिए यूज़ हुआ है। All these things you can write over here. Okay, अब हम नेक्स्ट देखेंगे ब्रॉन्ज फिगर के बारे में। ब्रॉन्ज फिगर के बारे में हम थोड़ा सा पशुपति सील के बारे में देखते हैं। Pashupati seal which we have got from Pashupati seal which we have got from which site, which we have got from Mohenjodaro का साइट से हमें ये मिला है। ओके, तो चलो पशुपति सील के बारे में हम देखते हैं। ये भी एक स्टीयटाइट सील है, steatite seal which have been discovered from Mohenjodaro, और ये डिपिक्ट करता है एक ह्यूमन फिगर या फिर मे भी एक डाइटी है, ठीक है। ये आपका ये इमेज है यहाँ पे। तो ये जो सील है ना, ये आपका सील कुछ एनिमल्स अगल बगल इसके बैठे हुए हैं, तो इसको ना हमें याद रखना पड़ेगा कौन सा ये एनिमल है। तो इसको ना मैंने ऐसे याद रखा है, रोते हो ना तो लिखते क्या होते हो, टीयर लिखते हो, रोते हो तो टीयर, टीयर निकलता आँसू, तो इसको मैंने टी आर कर दिया है, ठीक है। टी आर, टीयर से टी आर, आर को फिर लास्ट में बी बना दो, और उसको आपको लिखना है ऐसे टी ई ए आर बी, ऐसे लिखना है, ठीक है। तो ये आपका एंटेलॉप हो जाएगा, दो एंटेलॉप आपको नीचे बैठा हुआ मिलेगा इस पिक्चर में, ठीक है। इस साइड में आपको टी और ई, ठीक है, टी और ई में आपको टाइगर और एलिफेंट हो जाएगा, ये आपका टाइगर है, ये आपका एलिफेंट है। और आर और बी में आपका एक आपका, अ, राइनोसेरस हो गया और एक बफलो हो गया, rhinoceros and buffalo and two आपका एंटेलॉप्स। तो आपको ऐसे याद रखना, tiger, elephant, antelope, rhinoceros and buffalo. तो ये आपको पशुपति सील में ये सारी चीज़ें देखने को मिली है। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, I have just made a trick. तो ये सारा ट्रिक मैं बना बना कर इन, इन चीज़ों को याद की हूँ, तो ये सारा चीज़ मैं आपके साथ शेयर करते जा रही हूँ। ऐसे बहुत सारा चीज़ मैं आगे भी शेयर करूँगी आपके साथ। ओके, तो ये हो गया आपका टियार, अ, Pashupati seal, three horn headgear पहना हुआ, surrounded by animals, elephant and tiger left side में, rhinoceros and buffalo right side में, टू एंटेलोप्स बिलो। तो ये देखो, ये इस ट्रिक से आप इसको याद कर लोगे, ठीक है। अभी ब्रॉन्ज फिगर्स में आपको हर-, हड़प्पन साइट में आपका वाइड स्प्रेड यूज देखा गया है, किस चीज़ का वाइड स्प्रेड यूज, ब्रॉन्ज का। Okay, now a question, tell me, do these Harappan people, uh, were they aware about, uh, this thing, um, aware about gold? Tell me this thing.
या they were aware about gold also, पढ़ा है ना हमने थोड़े देर पहले। अभी ब्रॉन्ज फिगर्स जो बनाते थे ना ये लोग, तो ये स्टैचू बनाने के लिए ये लोग एक टेक्निक का यूज़ करते थे जिसको बोलते हैं लॉस्ट वैक्स टेक्निक या फिर सिरे पर्ड्यू टेक्निक। इन टेक्निक में क्या होता था ना, पहले वैक्स फिगर को are first coated with wet clay and allowed to dry, है ना, इसको ड्राई कर दिया, दिया जाता था। The clay coated figures are then heated, heat करेंगे उसको, allowing wax inside to melt. Wax अंदर आपका क्या होगा, मेल्ट हो जाएगा। The wax is then poured out through a tiny hole and liquid metal is poured inside the hollow mould. After the metal has cooled down and solidified, the clay coat is removed and the metal figure of the same shape as wax figure is obtained. Even now the same technique is practiced in many part of the country. अच्छा, ये टेक्निक मैं आपको समझाती हूँ कैसे कर रहे हैं ये लोग। देखो, सबसे पहले ये लोग क्या कर रहे हैं ना, जो भी हमारा वैक्स फिगर है ना, इसको कोट कर देते हैं किससे, वेट क्ले से। तो फिगर को हमने वेट क्ले से कोट कर दिया, ठीक है, ये वेट क्ले से हमारा को-, आपका क्या हो गया, कोट कर दिया, कोटेड, और फिर इसको ड्राई कर दिया। The clay coated figures are then heated, क्योंकि ये वैक्स फिगर है, इसको हीट कर दिए हम, तो क्या होगा ना, इसको हीट कर दिए हम तो वैक्स हमारा मेल्ट हो गया। वैक्स मेल्ट हो गया तो यहाँ पे एक टाइनी होल रहेगा जहाँ से हमारा वैक्स बाहर आ जाएगा। अब वैक्स बाहर आ गया हमारा, तो वैक्स बाहर आने के बाद उसमें क्या करेंगे हम, मेटल को पोर करेंगे अंदर, मेटल को पोर करेंगे। मेटल को पोर करने के बाद ये कूल डाउन हो जाएगा। उसके बाद ये जो क्ले का हमारा कोटिंग था ना, इसको हम हटा देंगे, तो हमें वो शेप मिल जाएगा कि जिस शेप में ये बनाना चाहते थे। तो इस तरीके से ये लोग आपका ब्रॉन्ज फिगर बनाते थे। जैसे example bronze dancing girl Mohenjodaro से मिला है, ब्रॉन्ज बुल कालीबंगन से मिला है, तो ये ब्रॉन्ज फिगर्स आपका हो गया। अभी डांसिंग गर्ल, डांसिंग गर्ल आपकी वर्ल्ड्स की ओल्डेस्ट ब्रॉन्ज स्कल्पचर है जो मोहनजोदारो से मिली है, ठीक है। नेकेड गर्ल को शो करती है, इसने बस ऑर्नामेंट्स पहना हुआ है which include bangles in the left arm, amulet and bracelet on the right arm. तो लेफ्ट आर्म में बैंगल्स पहना हुआ है, राइट आर्म में आपका एमुलेट एंड ब्रेसलेट पहना हुआ है, और ये त्रिभंगा या फिर डांसिंग पोस्चर में है, ये दिखा आपको। और कालीबंगन ये साइट आपका कहाँ है, राजस्थान, ठीक है। नेक्स्ट अब आपका हम देखेंगे टेराकोटा, ठीक है। टेराकोटा मतलब क्या होता है, फायर बेक्ड क्ले जो हम स्कल्पचर बनाने के लिए यूज करते हैं ना, अभी थोड़ी देर पहले ये हम देख रहे हैं ना ब्रॉन्ज फिगर के लिए हम फायर बेक्ड, हम क्ले, क्ले को यूज़ कर रहे थे, उसी तरीके से जो फायर बेक्ड क्ले है ना स्कल्पचर बनाने के लिए, तो use of that clay is terracotta हो गया, ठीक है। तो ब्रॉन्ज फिगर से अगर हम इसको कंपेयर करेंगे ना तो टेराकोटा का जो स्कल्पचर है वो कम नंबर में मिलता है, हमें ज़्यादा ब्रॉन्ज फिगर्स देखने को मिला है थ्रू आउट, ठीक है। तो more we have got is what we have, more we have got is bronze figure, ठीक है। They were made using pinching method and had been found mostly in sites of Gujarat and Kalibangan. जैसे एग्जाम्पल आपका मदर गॉडेस का टेराकोटा मिला है हड़प्पन साइट से, है ना। एक्चुअली मदर गॉडेस आपका बहुत सारे साइट से मिला है, तो थोड़ा सा हम मदर गॉडेस के बारे में देखेंगे। मेनी साइट्स डिस्कवर किया जैसे मैंने बताया, जो कि इसका इम्पोर्टेंस हाईलाइट करता है। और मे बी ये हो सकता है ना कि she was used prayer के लिए या फिर फर्टिलिटी कल्ट के लिए, वर्शिप प्रॉस्पेरिटी के लिए की जा सकती है, which we are not still aware कि ये किस लिए होता था। These are our wild guesses. तो मदर गॉडेस का आपका हो गया, ठीक है। फिर बियर्डेड प्रीस्ट जो हमें मोहनजोदारो से मिला है, ये भी स्टीयटाइट का बना हुआ है। बियर्डेड मैन बोलते हैं क्योंकि देखो ये प्रीस्ट ऐसे ना ओढ़े हुए हैं, कुछ ऐसा ड्रेप, ड्रेप बोलते हैं ना इसको, शॉल ड्रेप किए हुए हैं, आईज इनके इलोंगेटेड है और ऐसा लगता है कि ये मेडिटेशन के पोस्चर में है। फिर हमें red sandstone of female of male torso मिला है हड़प्पन साइड में, और ये रेड सैंडस्टोन का बना हुआ है, ठीक है। देखो ये टॉर्सो हाफ पार्ट मिला है, है ना, एब्डोमेन दिख रहा है इसमें, नेक में सॉकेट हॉल्स है इसका। ये हो सकता है कि अटैच करने के लिए हेड एंड आर्म्स ये होल किया गया होगा। तो ये सारा थोड़ा सा हमें इंफॉर्मेशन मिलता है इन सब चीज़ों के बारे में, तो आपको थोड़ा थोड़ा अब इन सब चीज़ों के बारे में भी ध्यान देना। अब हम pottery देखने से पहले मैं कुछ और डिस्कस करना चाहती हूँ। pottery देखने से पहले ना कुछ आपका क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि आपको ना कुछ साइट्स दिए जाएँगे, जैसे मैंने बोला ना कि पाकिस्तान का साइट, तो आपने अब अगर मेरा ट्रिक फॉलो कर रहे हो तो आप लिखोगे मचाज एम स्क्वायर के टू मेरा नाम एन जी, तो मैंने ऐसे करके इस चीज़ को याद किया हुआ है। तो ये पाकिस्तान का। ऐसे इंडिया में देखो आपने पढ़ा गुजरात, राजस्थान, है ना, हम्म, पंजाब, तो वहाँ पे कैसे कैसे आपको याद करना है, ठीक है। तो थोड़ा सा हल्का हल्का ट्रिक मैंने बनाया हुआ है, तो वो चीज़ मैं आपके साथ थोड़ा सा शेयर करती हूँ। जैसे यूपी के लिए मैंने लिखा भस्म, बहुत प्रेयर्स होते हैं ना वहाँ पे, पंडित जी बोल रहे मैं तुम्हें जलाकर भस्म कर दूंगा, तो भस्म से आप बी से आप याद रखोगे बड़ा गांव, ये सारे साइट्स इस बुक में नहीं है। बड़ा गांव लिख लो आप, एच से आपका हुलास, हाँ, एस से आपका आलमगीरपुर, आलमगीरपुर याद है हमने पढ़ा है सबसे ईस्टर्न मोस्ट। एस से आपका सिनौली, सिनौली काफ़ी आजकल रिसेंटली भी न्यूज़ में रहा है। एंड एम से आपका मांडी, नॉट मांडा, मांडा आपका जम्मू एंड कश्मीर में नॉर्दर्न मोस्ट है। तो आप भस्म से यूपी के सारे साइट्स याद कर लोगे। फिर आप हरियाणा, हम हरियाणा देखते हैं। हरियाणा, हरियाणा में बहुत सारा साइट है। ओके, तो हम A B C D E F G ऐसे पढ़ते हैं ना, ऐसे पढ़ते हैं जे के एल एम, तो ये जे के एल एम, ठीक है, ऐसे जे के एल एम लिखा है मैंने, और जे के एल एम उसके बाद एक्चुअली कुछ अच्छा नहीं बन पा रहा था मेरे से, तो एच बी बी आर करके मैंने याद किया, एच बी बी आर, तो J K L M H B B R, ठीक है। तो जे के एल एम से आपका, अम, जोगी खेरा, जोगी खेरा, कुणाल के से कुणाल है ना, जे के एल से लोहारी रागो, लोहारी राघो, जे के एल एम। अब आपको लिखना है एम से मीठाटल, मीठाटल, ये आपका जे के एल एम हो गया। फिर आपका, उम, इसी तरह एच बी बी आर आपको हिसार, बनावली, बालू है ना, Banawali, Balu and H B B R, R से आपका क्या हो गया, राखी गढ़ी। बता दिया मैंने आपको सारा, राखी गढ़ी। तो ये आप लिख लो ये ट्रिक, ठीक है। उसके बाद फिर मैं आपको कुछ और स्टेट्स का बताती हूँ। इससे क्या होगा ना, आप थोड़ा एलिमिनेशन में भी ये सारे यूज़ कर सकते हो and you can make your own tricks. जो मैं वर्ड्स बोल रही हूँ वो लिख लो अपने हिसाब से, अगर कुछ ट्रिक डिज़ाइन करना चाहते हो तो वो भी आप कर सकते हो। जस्ट होल्ड ऑन, ओके। तो next what I can go for is let's do for UP कर लिया हमने, महाराष्ट्र का एक ही साइट आप दायमाबाद लिखोगे। अब हम नेक्स्ट गुजरात करते हैं। गुजरात, गुजरात का आपको मैंने लिखा है D S L R, D S L R होता है ना, डी एस एल आर जिससे हम फोटो खींचते हैं, D S L R A B L R, ये थोड़ा राइमिंग हो गया, D two D S L R A B L R. तो डी एस एल आर आपका, अ, धोला, अ, धोलावीरा या फिर आप देसलपुर लिख सकते हो, धोलावीरा देसलपुर है ना, धोलावीरा देसलपुर। फिर एस से आपका सुरकोटडा, जो वहाँ से आपका हॉर्स रिमेन मिला है। फिर आपका लोथल, आर से आपका रोजदी, आर से not Ropar, Ropar is in Punjab, Rojdi. A से आपका अगर फलिया, अगर फलिया। A B Babarkot, Babarkot. A B L R, L Lateshwar, Lateshwar. R से आपका रंगपुर। ये आपका सारा गुजरात का साइट्स है। तो हो गया आपका पाकिस्तान, मैंने आपको बता दिया है, अ, मचास जी के करके। उसके बाद फिर मैं पंजाब में रोबर, रोपर हो गया। राजस्थान में दो तीन साइट है आपका, बरोर, कालीबंगन एंड बलाथल, के बी बी है ना, ब-, Kalibangan, Baror and Balathal. Haryana J K L M H B B R, Gujarat D S L R A B L R D square, U P भस और महाराष्ट्र का दायमाबाद। तो आप ऐसे भी करके ये सारे साइट्स याद कर सकते हो। चलो अब हमें क्या देखना है, POTTERY देखना है, तो हम POTTERY के बारे में देखेंगे। तो एग्जीबिशन साइट से ना बहुत सारी हमको पॉटरीज में मिली है, और पॉटरीज में भी हमारा क्या है ना डिफरेंट वैरायटी है कि कुछ POTTERY हमें प्लेन POTTERY मिली है, कुछ हमें पेंटेड POTTERY मिली है, तो डिफरेंट डिफरेंट POTTERY भी मिली है हमें। और इस टाइम की जो पेंटेड POTTERY है ना उसको रेड एंड ब्लैक POTTERY बोलते हैं। क्या? Red and black pottery. It is used red colour to paint the background. देखो बैकग्राउंड में रेड कलर है एंड ब्लैक कलर है डिजाइन बनाने के लिए, ठीक है। Trees, birds, animal figures, geometrical patterns, recurring theme रहे हैं इस इन POTTERY का। तो आपको रेड एंड ब्लैक में ध्यान देना है कि रेड बैकग्राउंड है एंड आपका फ्रंट में कौन सा आ गया है, आपका रेड एंड ब्लैक, मतलब रेड बैकग्राउंड में है एंड फ्रंट में आपका है, अ, ब्लैक। और इसमें आपका डिफरेंट डिफरेंट डिजाइंस में क्या क्या यूज़ किया, यूज़ हुआ हुआ है, ये भी आपको ध्यान देना है, ठीक है। Most of the potteries are very fine wheel made wares with wheel made wares with very few being handmade. हाँ, some examples of polychrome pottery have also been found और बहुत रेयर है, ठीक है। Pottery used for three main purpose. किस लिए? प्लेन POTTERY जो है वो हाउस होल्ड पर्पस के लिए हो गया, आपका पानी रखने के लिए, खाना रखने के लिए। मिनियाचर वेसल पेंटिंग जो है ये डेकोरेटिव पर्पस के लिए, और कुछ परफोरेटेड पॉटरीज में मिली है, मतलब देखो ये होल्स रहा है परफोरेटेड POTTERY, तो ये मे बी लिकर स्ट्रेनिंग के लिए यूज हुआ है। तो तीन पर्पस रहा है आपका POTTERY के लिए। ओके, अब देखो ऑर्नामेंट्स के बारे में अगर हम देखेंगे, ठीक है, तो हड़प्पन्स में थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा था ना कि वो लोग आपका सील्स को यूज़ करते थे एज एम्यूलेट्स ऑल्सो, होल होता था वहाँ पे। एक बहुत स्ट्राइकिंग फीचर है ना कि ये जो ये ऑर्नामेंट्स पहनते थे ना तो वो वेरियस मेटल का होता था, प्रीशियस मेटल भी यूज़ कर सकते थे ये लोग, क्ले भी यूज़ करके बनाते थे, जेम स्टोन जिसकी जैसी औकात बोलते हैं ना उस हिसाब से देखो ये कब से चला आ रहा है। लेकिन यहाँ पे ना मेन एंड वुमेन दोनों ऑर्नामेंट्स पहनते थे, नेकलेस, फिलेट्स, ये सब कुछ पहनते थे, ठीक है। लेकिन गर्डल्स, इयररिंग्स, कान का इयररिंग, एंकलेट और गर्डल्स, ये तीन चीज़ सिर्फ औरतें पहनती थी, बाकी मेन एंड वुमेन सब कुछ पहनते थे, ठीक है। Beads made from carnelian, quartzite, steatite, ये सारे बहुत पॉपुलर थे, लार्ज स्केल में यूज़ होते थे ये, ठीक है। और इनकी factories, bead making factory discover हुई है दो साइड से, that is Chanhudaro and Lothal. Fabric के लिए ये लोग कॉटन या वूल, देखो they were aware about cotton also, ठीक है। तो ये कॉटन एंड वूल यूज करते थे, which were spun by rich and poor alike. The people of the time were conscious of fashion as well, ठीक है, क्योंकि ये different beard style, hair styles, ये सब भी ये लोग रखते थे। तो आपको ध्यान देना है कि आपका जो ऑर्नामेंट्स है that was worn by both the parties, men and women, लेकिन आपका एंकलेट्स, इयररिंग्स एंड गार्डल्स और वॉर्न ओनली बाय वुमेन। और ये लोग फैशन, uh, कॉन्शियस लोग थे, कॉटन एंड वुल भी यूज़ होता था इनके, uh, किस लिए कॉटन एंड वुल यूज़ होता था आपका, uh, um, कपड़ा बनाने के लिए। अब देखो हमने पढ़ा लार्जेस्ट साइट राखीगढ़ी, ठीक है, लार्जेस्ट सिटी पढ़ा हमने, स्मॉलेस्ट सिटी अलाहिंदो पढ़ा। लार्जेस्ट बरियल साइट जो है ना, ये साइट है फरमान इन हरियाणा, यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग ना दफनाए गए हैं, ठीक है, लार्जेस्ट बरियल साइट, ठीक है। फायर आल्टर्स आपका कहाँ मिला? कालीबंगन, लोथल, बनावाली, है ना, हिसार, यहाँ पे आपका मिला है। बीड मेकिंग का फैक्ट्रीज आपका चाहुंदारो एंड लोथल हो गया। एक आपको और लोकेशन याद करना है, कोटड़ा टिम्बा, ये रन ऑफ कच्छ में धोलावीरा की ये लोकेशन है। तो ये सारा हमने कवर कर लिया है इंडस वैली का architecture, sculpture and pottery. Make sure कि एक पेज में ये आप सब कुछ को हटा दे, ताकि जब आंसर लिखो तो आपका एक ब्यूटीफुल आंसर प्रिपेयर हो सके। नेक्स्ट अब हम देखेंगे मौर्यन आर्ट एंड कल्चर के बारे में। Thank you.